किया गया है ये lockdown चलेगा Monday morning सुबा 7 बजे तक सारे residents of रजोरी से मेरी यही appeal रहेगी यह advisory रहेगी कि जितना भी गैर जरूरी travel, unnecessary travel है वो हर हालत में avoid करें जितनी भी essential facilities है उनको facilitate करने की हम पूरी कोशिश करेंगे सारी जनता से हमारी यही request है कि हमारे साथ भी थोड़ा patience रखें जहां पर किसी को भी कोई facilitation की जरूरत है वो अपने concern लोकल थाने से राब्ता करें otherwise हमारे जितने भी SDPOs हैं, zonal SPs हैं उनसे राब्ता करें जहां भी जो facilitation की जरूरत होगी हम आपके साथ हैं COVID के जो हमारे statistics आ रहे हैं रजोरी डिस्टिक्ट में, कल का data अगर देखें तो हमारे पास 892 active positive cases थे उसमें से 133 cases कल ही positive आये थे तो इन numbers से ही आपको पता चलता है कि इस issue को काफी संजीदगी से लेने की जरूरत है इसलिए सबसे request है कि COVID के इस issue को बहुत seriously ले, इसे lightly ना ले mask का, sanitizer का बड़ा strictly यूज़ करें आप अगर essentials लेने भी कहीं बाहर जाते हैं तो ये जरूरी है कि आप social distancing बनाए रखें अकसर हम देखते हैं, even chemist के बाहर जो होती है, काफी भीड होती है लोग lines maintain नहीं करते हैं, ऐसी लापरवाही से COVID और फैल सकता है पिछले कुछ दिनों में हमने कोशिश किया है कि जितनी भी enforcement हमसे हो, हम उसे ramp up करें April के महीने में हमने cumulative fine 348,000 किया है COVID violations का आज lockdown का पहला दिन था, तो हमें ये बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि overall बहुत अच्छा cooperation रहा throughout रजोरी district इसलिए मैं पूरी अवाम जो है रजोरी district का, मैं सब की बहुत शुक्र गुजार हूँ कि उनने administration के साथ cooperate करके इस lockdown को बहुत अच्छी तरह से successful बनाया है लेकिन हम सब को जरूरत है कि ऐसे ही जिमिदारी से अपना फर्ज निभाते रहें आज की time में best जरिया, nation की सेवा और अपनी society की सेवा करना यही है कि आप अपनी health को लेके responsible रहें, COVID SOPs follow करें, भीडबार वाले इलाके avoid करें जिसको भी symptoms आते हैं, उनसे request है कि वो medical health लेने जाएं और अपना test कराएं जो जैसे eligible हो जाता है, वो vaccination जरूर कराएं हमने भी कराया vaccination हमारे parents, grandparents ने भी कराया है तो मैं सब को advise करूँगी, आप जब जैसे eligible हो जाते हैं, तो please vaccination कराएं और इस time में हम सब आपके साथ है, कुछ भी जरूरत हो, कोई भी मुश्किल हो, district police रजोरी आपके साथ खड़ा है Thank you Ladmin ने एक joint control room बनाया है, उसके numbers हम आपके साथ हमारे twitter handle के share करेंगे और एक press release के जरिये भी share करेंगे, ताकि वो widest possible population को उसको access हो Last time जैसे आपने बताया था, काफी help हुआ था, इंतजामिया से भी and civil society से भी आज भी जितनी हमें अगर cases कोई flag करता है, जैसे oxygen cylinder की shortage या medicine की shortage हम अपनी करफ से facilitate कराने की पूरी कोशिश करते हैं और इस बार भी वैसी ही cooperation की उमीद रखते हैं, आप से भी और हम से भी आप कहीं हमें अभी तक कोई रेपोर्ट नहीं आई है परिशानी की, आज सुवा ही हमारी टीम, DSP हेड़कौर्टर, इंचार्च, पुलीस पोस्ट, सिटी और में हम जाइजा डे रहे थे, सिटी एरिया का तो हमने देखा कि टाउन हॉल एरिया में वैक्सिनेशन चल रहा था, बहुत खुशी हुई देखके कि पुरुश और महिल आए दोनों अच्छी तादाद में आके पूरे डिसिप्रिन के साथ सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेंट कराते हुए वैक्सिनेशन के लिए जा रहे हैं, उनको बिलकुल अराम से छोड़ा जा रहा था, यह मैं बिलकुल on the spot की बात करें हूँ, आज सुभा, आज दिन की बात है, तो वैक्सिनेशन को लेकि कोई किसी को इश्यों ने होगा, उमीद करते हैं, अगर लॉक्डाउन आगे बढ़ता है, तो हमारे जो मेकानिजम् टीवी ठोटे चैनल,